नमस्कार एटोजेट डिशश ओशाग और जानी में आप सब का स्वाकत है आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कहने जा रहे हूँ खीरे का रायता ये रायता खाने में बहुत मज़िदार लगता है बनाने में भी खूब असान है तो चली बिल्कुल भी देर नहीं करत ये बड़िया सा क्योकुमबर का यानि के खीरे का रायता बनाना शुरू करते हैं तो इस रायते को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए क्योकुमबर यानि की खीरा ये मैंने एकदम फ्रश ताजा लिया है इसको मैंने पानी से अच्छे से वाश कर लिया है अब इस इसे कुछ इस तरह से आप अच्छे से कदुकस कर लेना यहीं कि ग्रेट कर लेना यह जो रायता है बनाने में भी असान है खाने में तो एक खोब अच्छा लगता है बहुत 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 अच्छा लगता है अब इसके अंदे एक बारी कटी हरी मिर्ची आपको जितना तीख साब से इन सारी चीजों को कम जादा कर सकते हैं अच्छे से मिला लीज़े बन कर तयार ये बड़िया से खीरे कर रहता दही जो इस्तमाल करें वो जितना हो सके ठंडी करें ज़रूर से ट्राइ करना सच बतारी हो अगर ऐसे खीरा खाना नहीं पसंद देना तब भी आप इसे बनाईए या फिर ऐसे बच्चों से लेकर वड़तों को पसंद आएंगा हैल्दी है टेस्टी है ट्राइ करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थांकियो फो वाच